अपने जीवन को अपने हाथ में लेना और आगे बढ़ते जाना चाहे आप किसी भी तरह की प्रष्ट भूमी से आये हों आप अम्बेडकर को पूजिये मत मगर उनके जीवन की तरह अपना जीवन बनाए कि चाहे समाज आप के लिए कुछ भी तै करे आप रुकेंगे नहीं देखिए दुर्भा गिवश सभी नेताओं को किसी ना किसी ने हथिया लिया है अगर आप सरदार पटेल कहते हैं तो कॉंग्रेस कहेगी वे कॉंग्रेसी थे आप उनकी बात क्यूं कर रहे हैं हम बेटकर कहें तो कहा जाता है वे दलित थे आप उनकी बात क्यूं कर रहे हैं जिन भी लोगों ने इस देश के लिए काम किया है उनका सभी के लिए प्रेरणा बनना महत्वपून है देखिए अगर उनके अपने शब्दों में कहें तो उन्होंने लोकतंत्र को सिर्फ सरकार का एक प्रकार नहीं महना बलकि ये इनसानों का एक दूसरे के प्रती सम्मान और श्रद्धा और सम्मान दिखाने का एक तरीका है ये उनके शब्द है तो वे एक दूसरे के प्रती श्रद्धा की बात कर रहे है अगर कोई एक दूसरे के प्रती श्रद्धा की बात करता है तो एक तरह से ये एक आध्यात्मिक प्रक्रिया है तो वे सामाजिक लोगतंत्र की बात कर रहे हैं राजनीतिक लोगतंत्र की नहीं राजनीतिक लोगतंत्र यहां मौझूद है खाग्जों पर, कानून के अनुसार हम सब बराबर हैं मगर समाजिक तोर पर ऐसा नहीं है कोई समाज हर इनसान को बराबर लाने में सफल नहीं होता ऐसा कभी नहीं होगा यह अलग बात है मगर बराबर अवसर जरूर मिलने चाहिए वाकई समानता चाहे नहो मगर समान अवसर जरूर मिलने चाहिए दुर्भाग वश ऐसा अब तक नहीं हुआ है हलांकि कानूनन हम सब के पास समान अवसर है समाज में हमारे पास अब भी समान अवसर नहीं है बहुत से लोग कई रूपों में इस अवसर से वन्चित रहते हैं या वे अवसर पाने के लिए मौजूद नहीं होते. ऐसा होने के लिए, सबसे महतुपूर्ण ये है कि, देखे आध्यात्मिक प्रक्रिया का मतलब बस यही है, कि आपकी पहचान आपके शरीर के रूप में नहीं है. जब आपकी पहचान आपके शरीर के रूप में नहीं होती, तब आपका वन्च महतुपूर्ण नहीं होता. ये वन्च की बात नहीं है. वन्च से मिले अधिकारों को खत्म होना होगा. तब ही एक सामाजिक लोकतंत्रा पाएगा. मगर वन्च से मिले अधिकार अब भी मौजूद हैं. आपके पिता कौन है, ये अब भी महतुपूर्ण है. इसे खत्म होना होगा. मेरे पिता कौन है, ये आपके समस्या नहीं है. ये मेरा विक्तिकत मुद्दा हो सकता है. पर आपका नहीं, मैं कौन हूँ, यही आपके लिए माइने रखता है. समाज में इसे लाना होगा. ये अब तक नहीं हुआ है. कई रूपों में हम एक लोकतंत्रिक प्रणाली के जर्ये जागिरदारी चला रहे हैं. जब भी चुनाओं होता है, तो जाती, वर्ग, धर्म की इतनी बात क्यों होती है? आप किसकी पूजा करते हैं, किस जाती के हैं, इससे क्या फर्क पड़ता है? मगर फर्क पड़ता है, क्योंकि हम लोकतंत्रिक तरीकों से जागिरदारी चला रहे हैं. हर कोई जानता है, कि अगर ये जाती आपसे जुड़ती है, तो उसका प्रतिशत क्या है? अगर वो धर्म आपसे जुड़ता है, तो उसका प्रतिशत क्या है? अमबेटकर की दृष्टी एक सामाजिक लोकतंत्र की थी. सिर्फ राजनीतिक लोगतंत्र की नहीं क्योंकि राजनीतिक लोगतंत्र या कोई भी लोगतंत्र एक अंतहीन बहस और छलावा है ये तभी सार्थक है जब हम सामाजिक लोगतंत्र प्राप्त करें असल में सिर्फ राजनीतिक लोगतंत्र कई रूपों में एक बाधा है हम वहाँ सीधे सीधे नहीं पहुंच सकते हमें पहले राजनीतिक लोगतंत्र लाना होगा फिर सामाजिक लोगतंत्र तक पहुंचना होगा और वही हम कर रहे हैं मगर सत्तर सालों के बाद मैं कहूंगा कि हमारी रफ्तार थोड़ी धीमी है। तो आप एक पुरुष हैं, आप स्त्री हैं, आप ये हैं, वो हैं, कौन सी जाती, कौन सा वर्ग, ये माइने नहीं रखता। यही विलाने की कोशिश कर रहे हैं। दुर्भागे वश अब भी कानूनन दलितों के पास समान अदिकार हैं, मगर सामाजिक रूप से हमने ये हासिल नहीं किया है। अब भी उतना ही भेदभाव होता है। वे अपनी जीवन का ये दिल को छूने वाला एक किस्सा बताते हैं, जब वे नौ साल के थे, वे एक गाउं से कहीं और जा रहे थे, जहां उनके पिता काम करते थे, पुड़े या कहीं और, ये नौ साल का ललका और उसका बागी परिवार सफर कर रहा था। जब वे रेलवे स्टेशन पर उत्रे, तो उन्हें वेटिंग रूम में नहीं रुखने दिया गया। कोई बैलगाडी उन्हें अपनी मन्जिल तक ले जाने के लिए तयार नहीं थी। काफी कोशिश के बाद एक बैलगाडी वाला उन्हें ले जाने को तयार हुआ। मगर वो उन्हें बैलगाडी पर बिठा कर खुद पैदल चला, क्योंकि वो उन लोगों के साथ बैलगाडी पर नहीं बैठना चाता था। तर्भागे वश यह ग्रामीन भारत में आज भी सच है उस हट अज भी सच है यह सोच कि किसी दूसरे इनसान के छूने से आप अपवित्र हो जाएंगे या आप पर उसकी चाया पढ़ना भी आपको अपवित्र बना सकता है दुर्भागे से आज तक कायम है लोगों की एक पीड़ी के रूप में हमें इसे अब खत्म करना चाहिए क्योंकि अगर हमने इसे ठीक नहीं किया तो एक गणतंत्र के रूप में भारत का विचार ही असफल हो जाएगा देखे भारत जैसे देश में आप जो भी कानून बना लें खास कर कुछ सुविधाय हासिल करने के बारे में वहां दुरुपियोग होगा हमें उपियोग और दुरुपियोग को तौलना होगा एक समदा है जो हजारों सालों से थोड़े समय से नहीं हजारों सालों से भेदभाव का शिकार रहा है कि ये बहुत मजबूती से माना जाता है कि उनका जन्म ही नीची प्रकृती का है अगर आप उन्हें कुछ सुविधाओं के साथ उपर नहीं लाएंगे ताकि वे किसी दिन बराबर हो सके तो ये बहुत अन्याय होगा सिर्फ इस लिए क्योंकि आज किसी को कोई आरक्षन मिल रहा है और आपको लगता है कि ये उचित नहीं है क्योंकि आपको एक कॉलेज में दाखिला नहीं मिला या कुछ और मैं इसके पीछे चुपे असंतोष को समझता हूँ हमें समझना होगा कि इसका कारण है कि हम जो भी इंफ्रस्ट्रक्चर या सिक्षा या सुविधाय बनाने की कोशिश कर रहे है इसके लिए हमारी आबादी बहुत अदिक है मगर आरक्षन कई रूपों में जैसा कि मैंने देखा है खास कर दक्षन में शायद उत्तर में इसका बहुत अच्छी तरह से इस्तिमाल नहीं हुआ है मगर दक्षन में दलित समुदाय के लोगों की एक पूरी पीड़ी मुख्य रूप से आरक्षन के कारण अच्छी शिक्षा और नौकरी पासकी है मुख्य रूप से आरक्षन के कारण अब असंतोश अलग-अलग स्तरों पर सामने आएगा तो समय के साथ आरक्षनों को लेकर शायद थोड़ा सुधार करना होगा समय के साथ देखे मसलन आप किसी को दाखिला दे सकते हैं मगर आप उसे इसले पास नहीं कर सकते क्योंकि वो ये खास जाती का है वरना देश में योगिता का स्तर नीचे आ जाएगा उन्हें आवसर दिया जाना चाहिए और अच्छी स्कूली सिक्षा की कमी से हुए नुकसान की भरपाई के लिए अतिरिक्त कोचिंग भी दी जानी चाहिए मगर हमें योगिता पर समझोता नहीं करना चाहिए और इसी तरह नौक्रियों के लिए उन्हें आरक्षन मिलना चाहिए ताकि वे नौक्री में आ सकें मगर प्रमोशन सिर्फ योगिता से ही मिलना चाहिए ये सुधार जरूरी है मगर जैसा कि हमने कहा एक लोक्तांत्रिक प्रक्रिया में हमेशा आखिरकार एक चुनाव जीतना पड़ता है कोई किसी बदलाव के बारे में बात करने का सहस नहीं करता चाहे सकारात्मक या नकारात्मक क्योंकि ये खास समदाई से संबंदित कोई भी चीज चुनाव जिता या हरा सकती है जीतना या हरने वाली बात मैं मानता हूँ मैं वाकई मानता हूँ कि विकास के मौजुदास्तर में दलितों को इस देश में जो जगा प्राप्थ है, वहां उन्हें आज भी आरक्षन की जरूरत है। लेकिन अगर शहरी दलितों और ग्रामीन दलितों को अलग-अलग पहचान दी जाए, क्योंकि ज़ादातर भेदभाव और नुकसान ग्रामीन भारत में होता है। उन्हें अधिक लाब मिलना चाहिए, बजाए उनके जो पहले से शहरी समाज में रह रहे हैं। इसे ऐसे भी किया जा सकता है। पहली पीड़ी को उस समाजिक खाई से निकाला जाए, जो दुरभागेवश उनके लिए खो दी गई थी। उन्हें आरक्षन दिया जाए, दूसरी पीड़ी में थोड़ा कम किया जाए, तीसरी पीड़ी को उससे बाहर कर दिया जाए। मगर ग्रामीन दलितों के लिए ये बहुत जरूरी है, फिलहाल इसके अलावा कोई उपाय नहीं है, क्यूंकि भेदभाव बहुत कुरूर है, इसलिए हमें इसे कम आगकर ये नहीं सोचना चाहिए, ओ, उन्हें अनुचित लाब मिल रहा है, आप को और आक्षन हटा लेना चाहिए, नहीं, ऐसे लोगों को इस देश की ग्रामीन स्थिती को जाकर देखना चाहिए, वो कितनी भेदभाव पूर्ण है, भयानक रूप से भेदभाव पूर्ण, वे मुख के दर्वाजे से आपके घर में भी नहीं आ सकते, उन्हें पीछे के दर्वाजे से आना होता ह यह किसी भी इनसान के लिए सुईकार योग नहीं है, वे किसी लोकल चाय के दुकान पर चाय भी नहीं पी सकते, इसे सुईकार नहीं कर सकते, ठीक है, तो वंच से मिलने वाले ये अधिकार खत्म होने चाहिए, और आरक्षण देश के लिए अभिशाप नहीं है, हम कुछ स उनके साथ साजा करना चाहिए, जो अभी इससे बाहर नहीं आ पाए हैं। मेरा मतलब ये जिम्मेदारी से ही हो सकता है। देखे हमें समझना चाहिए, ये सुविधाएं एक मौझूदा अन्याएं के कारण ही दी जा रही हैं। हमें सुविधाओं को एक और अन्याएं में नहीं बदल देना चाहिए। इसके लिए हमें एक अधिक सजग समाज की जरूरत है। हमें लोगों को इस समुदाए, उस समुदाए के रूप में देखना बंद कर देना चाहिए। क्योंकि हम सभी के पास एक ही वोट है। देखे, अमबेड कर अपना जीवन अपने हाथ में लेने के एक शांदार उदारण है। वो जिस तरह की प्रश्ट भूमी से आये थे। उन्होंने जो बौधिक प्रतिभा दिखाई। वो किसी भी पीड़ी के लिए एक प्रेरणा है। सामाजिक नुकसानों से उन्होंने हार नहीं मानी। उन्होंने उसके बारे में परयाप बोला या नहीं, बात ये नहीं है। यही उनका जीवन है। अपने जीवन को अपने हाथ में लेना और आगे बढ़ते जाना। चाहिए आप किसी भी तरह की प्रष्ट भूमी से आये हो, मगर हर इंसान से वो करने की उम्मीद करना, जो उन्होंने किया, उचित नहीं है. आपको उनके लिए थोड़ी सुविधा देनी होगी. ये बहुत शर्म की बात है. व्यक्तिकत रूप से मैं शर्मिंदा में सुस करता हूँ, कि आज भी, हलाकि हम सैक्डों गाउं में सक्री हैं, हम आज भी उसे बदल नहीं पा रहे हैं. मैं कोशिश करके देख चुका हूँ. आप बस टक्राव पैदा करते हैं. वो भट पड़ेगा. इसलिए मैं मानता हूँ, दलित समुदाय के लिए. शिक्षा से आर्थिक सफलता मिलनी चाहिए, और उन्हें उन समुदायों से बाहर निकलना होगा, तब ही बदलाव आएगा. या सिर्फ इसे पीडिगत बदलाव होना होगा. इस पीडिगी में अगर उसे बदलना है, तो उन सभी को उच्च शिक्षा हासिल करनी होगी, और उन्हें ग्रामीन समुदायों से बाहर निकलना होगा. जहां चाहे कुछ भी हो, उन्हें निचले स्तर पर रखा जाएगा. यह बहुत कमजोर बनाने वाला भेदभाव है. हालां कि यह संस्कृति हजारों सालों से आध्यात्मिक्ता में डूबी हुई है. और यह हमेशा कहा गया है कि हमारा जीवन हमारा कर्म है, मतलब हमारा जीवन हमारा खुद का बनाया हुए. इसके बावजूद, पिछले कुछ सौ सालों में हम इतने लाचार हो गए हैं. मैं कहूंगा कि यह लगबग हजार सालों तक एक अधीन देश होने का नतीजा है. जब तक कि आप उपर मौजूद किसी व्यक्ति को खुश नहीं करते, आपका गुजारा होना मुश्किल है. मेरे ख्याल से यह भारती और मानस में बहुत गहरा उतर गया है. और जब तक एक अच्छा नेता आता है, जब एक योग्य नेता आता है, उसे नेतरत्व की कई पर्दों की ज़रूरत होती है. इसकी बजाए उसकी पूजा होने लगती है. अपनी पूजा से वो क्या करेगा? दुर्भागे वश, हम नेतरत्व की उन कई पर्दों को नहीं बना पाए हैं, क्योंकि ये एक अधीन देश की मान सकता है, खासकर तब जब वो सैक्ड़ों सालों तक अधीन रहा हो. जहां लोग धीरे धीरे समझ जाते हैं, अगर आप अपना सिर उठाएंगे तो आपका सिर कट जाएगा, बेतर है सिर को जुका कर रखें, अपना काम करें और चले जाएं, अगर आपको कुछ चाहिए तो जो उपर बैठा है उसकी चापलूसी करें. ये चीज हमारे अंदर बहुत जादा गहरी समा गई है. मेरे ख्याल से कई रूपों से अमबेड कर इसके खिलाफ लडे, कि नेताओं और राजनेताओं को आधा भगवान मत बनाईे. आपको अमबेड कर के साथ एक चीज करनी चाहिए. आप अमबेड कर को पूजिये मत, मगर उनके जीवन की तरह अपना जीवन बनाएं. यही ज़रूरी है. अनुकरण की बजाए उनकी पूजा की जा रही है. नहीं, आपको उनके जीवन का अनुकरण करने की ज़रूरत है. कि चाहे समाज आपके लिए कुछ भी तै करे, आप रुकेंगे नहीं. आपने अपना जीवन अपने हाथों में ले लिया है. हमें यही प्रदर्शित करने की ज़रूरत है. आपकेंगे ज़रूरत है.